नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। एक और वीडियो लक्ष्मीकांत की सीरीज की जिसमें आपका स्वागत है। Goods and services tax council के बारे में यहाँ पे बात करेंगे। देखिए, जीएसटी काउंसिल नाम का ये जो चैप्टर है, चैप्टर नंबर 46, ये एक लेटेस्ट एडिशन है, सिक्स एडिशन की किताब में, जो कि जीएसटी अभी एक रिसेंट ही टॉपिक है। तो यहाँ पे जीएसटी काउंसिल का इंट्रोडक्शन कैसे हुआ इसके बारे में बात करेंगे। विजन और Mission क्या है जीएसटी काउंसिल का, Composition क्या है जीएसटी काउंसिल का, कैसे काम करता है जीएसटी काउंसिल, इसके Functions क्या क्या हैं, कुछ और Functions, मतलब कि जीएसटी काउंसिल से रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो सब मैं आपको यहाँ पे बता दूंगा। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या आता है, 101st अमेंडमेंट एक्ट ऑफ 2016। 101st अमेंडमेंट एक्ट ऑफ 2016 ने बोला कि एक नया टैक्स रिजीम इंट्रोड्यूस किया जाएगा और ये नया टैक्स रिजीम जीएसटी लेके आएगा देश में, Goods and Services Tax लेके आएगा देश में। बेसिकली अगर आप एक नया टैक्स रिजीम लेके आ रहे हो और खासकर एक ऐसा टैक्स रिजीम लेके आ रहे हो जहां पे स्टेट की टैक्स की स्टेट की जो टैक्स लगाने की ताकत है उसको आप अप्रोप्रिएट कर रहे हो, उसको ले रहे हो, तो एक ऐसा नियम कानून जहां पे सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट की टैक्सेशन पावर्स को अगर अपने पास ले रहा है तो ऐसा नियम कानून तब तक स्मूथली और एफिशिएंटली अप्लाई नहीं हो सकता जब तक कॉपरेशन और कोऑर्डिनेशन ना हो सेंटर और स्टेट्स के बीच में। तो cooperation and coordination between centre and states बहुत ज्यादा जरूरी है। इसीलिए जीएसटी लॉ को लाने से पहले बहुत लंबे समय तक डिस्कशन चला था सेंटर और स्टेट्स के बीच में। ठीक है भाई, फाइनली जीएसटी काउंसिल बना, Goods and Services Tax Council बना, और बेसिकली ये जो डिस्कशन चला सेंटर स्टेट्स के बीच में, ये जीएसटी लॉ को लाने से पहले ही नहीं, इनफैक्ट जीएसटी लॉ को बनाने के बाद टैक्सेस को किस प्रकार से लगाया जाएगा, कौन से टैक्स में कितनी फ्लोर रेट रखा जाएगा, किस चीज के ऊपर कितना जीएसटी लगाया जाएगा, इस पे लगातार बात की जाए। इसलिए एक ऐसी काउंसिल बनाई गई है Goods and Services Council, जो लगातार इस बात पे समय समय पे मिलके बातचीत करेगी, कंसल्टेशन करेगी कि भाई जीएसटी के इस ओवरऑल टैक्स को देश में कैसे अप्लाई किया जाएगा। क्योंकि बड़े-बड़े टैक्स जैसे कि central excise tax, service tax, ये सब जीएसटी के अंदर चले गए हैं। ठीक है ना। तो भाई जीएसटी काउंसिल बनाने के लिए एक अमेंडमेंट किया गया हमारे संविधान में और उसने एक नया आर्टिकल जोड़ा, article 279A of the Indian constitution. आगे बढ़ने से पहले दोस्तों वही बातें, कभी-कभी मैं बताना भूल जाता हूँ, वीडियो पे लाइक का बटन, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब बहुत जरूर करिए। इन सबसे करने में आपको कुछ जाएगा नहीं। हेल्प करने के लिए आप ज्वाइन बटन दबा के चैनल के मेंबर बन सकते हैं, इससे आपको कुछ एक्स्ट्रा वीडियोस मिल जाएंगी, मेरी थोड़ी हेल्प हो जाएगी। इंस्टाग्राम पे फॉलो करके आप मैसेज कर सकते हैं, आपकी जेन्युइन डाउट्स जवाब दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको लेक्चर्स की पीडीएफ मिल जाएंगी। ऑब्वियसली बात है, लक्ष्मीकांत की पीडीएफ खरीद लीजिए या फिर आप किताब खरीद लीजिए। लक्ष्मीकांत की पीपीटीज मैं अवेलेबल नहीं करवाता हूँ पीडीएफ, लेकिन जो भी मैं करंट की वीडियोस बनाता हूँ उनकी पीडीएफ आपको अवेलेबल हो जाती है।
तो Article 279A और इस Article 279A के चलते प्रेसिडेंट को एम्पावर किया गया है क्या कि वो एक जीएसटी काउंसिल बनाएंगे बाय ऑर्डर। अब अगर आप लक्ष्मीकांत के रेफरेंसेस सेक्शन में आएंगे तो Article 279A क्लॉज 1, यहां पे मैं इसको एग्जैक्टली लिख देता हूं, हाईलाइटर से नहीं लिखा जाएगा। Article 279A क्लॉज 1 ये क्या बोलता है? ये बोलता है कि भैया from the commencement of constitution 101st amendment act 2016, मतलब कि 2016 का ये जो 101वां संशोधन है, इसके कमेंटमेंट ने 60 दिन के अंदर अंदर प्रेसिडेंट को एक काउंसिल बनाना होगा जिसका नाम होगा goods and services tax council. और प्रेसिडेंशियल ऑर्डर इशू किया गया 15 सितंबर 2016 को, जिसके थ्रू ये जीएसटी काउंसिल बना दिया गया। तो ठीक है भाई, जीएसटी काउंसिल तो बन गया। ओके, इस जीएसटी काउंसिल का सेक्रेटेरिएट कहां पे है? तो वो नई दिल्ली में। और अगर आप बात करें इस जीएसटी काउंसिल के, तो union revenue secretary ex officio secretary हैं इस जीएसटी काउंसिल के। अगर आप विजन की बात करें तो भाई देखिए, एक हार्मोनाइज सेक्टर बनाना है जीएसटी का। हार्मोनाइज स्ट्रक्चर का मतलब क्या हो गया कि पूरे देश में गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स को लागू किया जा रहा है और यूनिफॉर्म रेट पे लागू किया जा रहा है। तो होगा ये कि भाई एक तो इंडस्ट्रियल और जो ट्रेड का जो माहौल होगा वो काफी अच्छा हो जाएगा। पूरे देश भर में भाई हर जगह पे एक तरीके की चीजों पे एक तरीके का टैक्स लगेगा, तो ये काफी अच्छी बात है। हार्मोनाइज स्ट्रक्चर ऑफ जीएसटी बनेगा, एक नेशनल मार्केट बनेगा गुड्स एंड सर्विसेज के लिए। अभी यहां पे विजन क्या है? विजन है to establish the highest standards of cooperative federation in the functioning of council, which is the first constitutional federal body vested with powers to take all major relations decisions related to GST. मतलब कि भैया highest standards of cooperative federation लेके आना है, सेंटर और स्टेट्स आपस में बैठ के कुछ इस तरीके से बातचीत करेंगे कि फंक्शन करेंगे कि भाई जितने भी जीएसटी से रिलेटेड डिसीजंस है उनको इन्फॉर्म्ड और कहते हैं ना कि वेलकमिंग कंसेंसस के साथ लिया जा सके, किसी भी प्रकार का मन मुटाव ना हो। मिशन क्या है कि भाई वाइडर कंसल्टेशन, जीएसटी स्ट्रक्चर इस तरीके से बनाइए कि ज्यादा से ज्यादा लोग कंसल्ट करके डिसीजन ले, तो एक वाइडर कंसल्टेशन होगा तो ज्यादा लोगों की हामी ली जाएगी और कहीं ना कहीं जो जीएसटी का प्रोसेस है ये टेक्नोलॉजी ड्रिवन और यूजर फ्रेंडली होना चाहिए। तो ये विजन और मिशन, ये बहुत स्टैंडर्ड विजन और मिशन है, इसमें कुछ बहुत स्पेशल तो बताया नहीं गया। अब बात करते हैं मेन चीज, Composition ऑफ द काउंसिल, होगा कौन कौन इसमें? तो ये तो पता है कि सेंटर और स्टेट्स दोनों के रिप्रेजेंटेटिव होंगे। यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर चेयरपर्सन होंगी, तो जब भी जीएसटी काउंसिल की मीटिंग होगी उसको हेड कौन करेगा? यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर। तो अभी के लिए जब भी जीएसटी काउंसिल की मीटिंग होती है हमारी ऑनरेबल फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी का नाम आता रहता है। दूसरा, the union minister of state in charge of revenue और फाइनेंस, और अनुराग ठाकुर जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट है ये भी निर्मला सीतारमन जी के साथ बैठते हैं जब भी जीएसटी काउंसिल की मीटिंग होती है। अभी के लिए ये मिनिस्टर और मिनिस्टर ऑफ स्टेट फाइनेंस है, इंडिपेंडेंट चार्ज, लेकिन हो सकता है कि भाई देखिए काउंसिल तो आगे रहने वाले हैं, मिनिस्टर्स बदलते जाएंगे, तो भाई इस काउंसिल में यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर चेयरपर्सन रहेंगे, यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट भी रहेंगे, साथ साथ minister in charge of finance और टैक्सेशन और any other minister nominated by each state government. भाई स्टेट गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव भी होंगे ना इस काउंसिल के, तो अलग अलग राज्य की सरकारों के जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं वो भाई इस काउंसिल में मिलेंगे। तो भाई union finance minister, minister of finance, union minister of finance state independent charge, तो union minister of state in charge, जो कि आपके देखिए union minister of state independent charge पता है ना आपको कि होता यह है कि कोई एक बहुत बड़ी मिनिस्ट्री है तो उसका एक मेन मिनिस्टर है जैसे फाइनेंस मिनिस्टर, उसके नीचे बहुत सारे मिनिस्टर्स को इंडिपेंडेंट चार्ज दिया जाता है। क्योंकि मिनिस्ट्री का काम इतना बड़ा है कि भाई एक मिनिस्टर नहीं कर सकता। ये मिनिस्टर्स कितने प्रकार के होते हैं मैंने पहले लक्ष्मीकांत में पढ़ा रखा है, तो पहले की वीडियोस आपको देखी जाके अगर आपको नहीं पता चल रहा है। तो भाई काउंसिल की चेयरमैन तो हमारी ऑनरेबल फाइनेंस मिनिस्टर रहेंगी। काउंसिल का वाइस चेयरपर्सन कौन रहेगा? तो काउंसिल का वाइस चेयरपर्सन स्टेट का कोई रिप्रेजेंटेटिव रहेगा। अब आप देखिए स्टेट की तरफ से बहुत सारे ministers in charge of finance आ रहे हैं, तो इनमें से कोई एक इस जीएसटी काउंसिल का वाइस चेयरपर्सन रहेगा। कितने समय के लिए रहेगा वो जीएसटी काउंसिल डिसाइड करेगा। तो जीएसटी काउंसिल आपस में डिसाइड कर लेगा कि वाइस चेयरपर्सन कौन से स्टेट का कितने समय के लिए रहेगा, बाद में कब उसको चेंज किया जाएगा, ये सब डिसाइड हो जाएगा। एक और बात, चूंकि ये जीएसटी इनडायरेक्ट टैक्सेस को अपने अंदर खींच रही थी, तो एक्साइज, सर्विस टैक्स, इन सबको अपने अंदर खींच रही थी। अभी एक्साइज सर्विस टैक्स को मैनेज करने के लिए इंडिया में कौन सी बॉडी थी? CBEC, central board of excise and customs. तो ये बोला गया कि union cabinet central board of excise and customs के चेयरपर्सन को एक परमानेंट इनवाइटी रखेगा जीएसटी काउंसिल में, जिसके पास वोटिंग की ताकत नहीं होगी। देखिए भाई, इस चेयरपर्सन का काम क्या है central board of excise and customs कि ओवरऑल पूरे देश में central excise, service tax, customs कैसे काम कर रहे हैं, इसको ओवरसी करो। तो ये बोर्ड ओवरसी करता है central board of excise and customs. अब बात यह है कि ये central board of excise and customs CBEC नहीं रहा है, ये बन गया है सीबीडीआईटी, मतलब central board of indirect taxes and customs. ठीक है भाई, तो अब central board of indirect taxes and customs के चेयरपर्सन को परमानेंटली इनवाइट किया जाता है जीएसटी काउंसिल में। तो जब भी जीएसटी काउंसिल की मीटिंग हो रही है, सीबीडीआईटी मतलब central board of indirect taxes and customs का चेयरपर्सन वहां बैठा होगा, लेकिन उसके पास वोट डालने का अधिकार नहीं है। वोट डालने का अधिकार केवल सेंटर के रिप्रेजेंटेटिव और स्टेट्स के रिप्रेजेंटेटिव को है। सीबीडीआईटी यानी कि central board of indirect taxes and customs का जो रिप्रेजेंटेटिव वहां बैठा है, वो बस इसलिए बैठा है कि अगर कोई टेक्निकल क्वेश्चन आता है तो वो उसका जवाब दे देगा। जीएसटी काउंसिल में क्या बातचीत हो रही है उसको नीचे ठीक तरीके से इंप्लीमेंट किया जाए तो वो चेयरमैन सामने सामने उस बातचीत को होते देखेगा और बाद में इंप्लीमेंटेशन में आसानी होगी। उसके पास वोट डालने की ताकत नहीं होगी।
फिर आगे बात करते हैं Working ऑफ द काउंसिल की। ये जीएसटी काउंसिल मिलके सारे डिसीजंस लेती है। ऑब्वियसली बात है, डिसीजंस तो यही लेंगे ना अगर आपको जीएसटी के पूरे देश में ठीक तरीके से लागू करना है तो। अब अगर जीएसटी काउंसिल की मीटिंग होनी है नहीं होनी है ये कैसे पता चलेगा? जो टोटल नंबर ऑफ मेंबर्स है जीएसटी काउंसिल के, उसके एटलीस्ट वन हाफ मेंबर्स अगर प्रेजेंट होंगे तभी मीटिंग होगी जीएसटी काउंसिल की, पहली चीज। अगर जीएसटी काउंसिल में कोई डिसीजन पास कराना है तो 75% की मेजॉरिटी होनी चाहिए वेटेड वोट्स की। अब सोचिए दोस्तों, अलग अलग स्टेट्स की जीएसटी काउंसिल में अलग अलग औकात है, वो डिपेंड करता है उस स्टेट्स में बहुत सारे फैक्टर्स हैं। अगर आप ओवरऑल वोटिंग प्रिंसिपल्स की बात करें तो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो वेटेज है जीएसटी काउंसिल में वो है वन थर्ड, स्टेट गवर्नमेंट का जो वेटेज है जीएसटी काउंसिल में है वो है टू थर्ड। स्टेट्स के बीच में अलग अलग स्टेट्स में कितना वेटेज दिया गया वो एक अलग बात है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट के बाद वन थर्ड वेटेज है, स्टेट गवर्नमेंट के बाद टू थर्ड वेटेज है। अगर ओवरऑल किसी नियम कानून को जीएसटी काउंसिल से पास कराना है तो भैया 75% की मेजॉरिटी चाहिए, 75% की मेजॉरिटी नहीं है आप नियम कानून को पास नहीं करवा पाओगे। और मान लीजिए जीएसटी काउंसिल मिली और जीएसटी काउंसिल ने कोई डिसीजन ले लिया, तो उस डिसीजन को आप इन तीन ग्राउंड्स पे इनवैलिडेट नहीं कर सकते। तो आप ये बोलो कि भाई जब जीएसटी काउंसिल ने डिसीजन लिया था तब उसमें एक वैकेंसी थी, या फिर जो जीएसटी काउंसिल आपने कॉन्स्टिट्यूट किया था उसमें कुछ डिफेक्ट था, तो आप ये बोल दो कि जब ये जीएसटी काउंसिल में ये स्पेसिफिक डिसीजन लिया गया तो ये वैकेंसी थी इसलिए जीएसटी काउंसिल का डिसीजन गलत है, ये नहीं हो सकता। वैकेंसी है उसके बाद भी अगर जीएसटी काउंसिल ने डिसीजन ले लिया है तो भाई उस डिसीजन को मान्य माना जाएगा। फिर any defect in the appointment of a person as a member of the council, मान लीजिए जीएसटी काउंसिल का मेंबर बनाया आपने किसी पर्टिकुलर पर्सन को और उस पर्टिकुलर पर्सन को गलत तरीके से जीएसटी काउंसिल का मेंबर बना दिया गया, और जब वो मेंबर था तब जीएसटी काउंसिल ने कोई डिसीजन ले लिया, तो फिर आप उस डिसीजन को इस बेसिस पे चैलेंज नहीं कर सकते कि इस मेंबर को आपने गलत तरीके से जीएसटी काउंसिल में बैठा दिया, नहीं। तो गलत तरीके से भी अगर किसी मेंबर का अपॉइंटमेंट हो गया जीएसटी काउंसिल में, उसके बावजूद उसके होने के बाद भी अगर कोई जीएसटी काउंसिल में डिसीजन लिया गया तो उस डिसीजन को इनवैलिडेट नहीं किया जाएगा। फिर भाई procedural irregularity of the council not affecting the merits of a case. देखिए काउंसिल के काम करने का एक तरीका है दोस्तों, अगर काउंसिल अपने तरीके से काम नहीं कर रहा है तो उसको आप बोल सकते हो प्रोसीजरल इरेगुलरिटी। अब मान लीजिए कि जीएसटी काउंसिल में किसी पर्टिकुलर इशू को लेकर बहस चल रही है, मान लीजिए इस बात पे बहस चल रही है कि केरोसिन के ऊपर किस रेट पे जीएसटी लगाया जाएगा। अभी केरोसिन के ऊपर किस रेट पे जीएसटी लगाया जाएगा, इस चीज के मेरिट को देखते हुए डिसीजन जीएसटी काउंसिल में लिया गया, सही लिया गया, गलत लिया गया। अब इसके बेसिस पे प्रोसीजरल इरेगुलरिटी, तो मान लीजिए कि ये बोला गया कि भाई जीएसटी काउंसिल वोट डालेगा, अभी जीएसटी काउंसिल में वोटिंग ठीक तरीके से नहीं हुई, जो प्रॉपर पैटर्न था उसकी तरीके से वोटिंग नहीं हुई, बट फिर भी ओवरऑल अगर आप कह सकते हैं कि डिस्क्रिमिनेशन नहीं हुआ। ओवरऑल अगर पूरे के पूरे केस को मेरिट के हिसाब से देखा गया है, सही तरीके से देखा गया है, भले ही थोड़ी प्रोसीजरल इरेगुलरिटी हो गई हो। देखिए प्रोसीजरल इरेगुलरिटी का मतलब ये नहीं है कि कोई काम गलत तरीके से किया गया। तो अगर आप मोटे हैं तो आप सीढ़ी से चढ़ के जाओगे सातवें फ्लोर पे बेटर रहेगा, लेकिन अगर आप मोटे हैं और लिफ्ट से जा रहे हैं तो काम गड़बड़ है, क्योंकि भाई आप खुद ही मोटे हो और मेहनत नहीं करना चाह रहे हो। तो आप कह सकते हो कि this is a sort of procedural irregularity, लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी ना कि कोई मोटा आदमी अगर लिफ्ट से आ रहा है तो उसने गलत कर दिया। समझ गए मैं क्या कहना चाह रहा हूं? मैं आपको यही बताने की कोशिश कर रहा हूं, प्रोसीजरल इरेगुलरिटी यानी काउंसिल का जो काम करने का सेट पैटर्न है उससे अगर आप थोड़ा डीविएट करते हो, लेकिन उस डीविएशन ने एफिशिएंसी या मेरिट नहीं जाता है केस का, तो जो केस डिसाइड किया गया है उसको मान्य माना जाएगा। प्रोसीजर इरेगुलरिटी के बेसिस पे उस केस को रद्द नहीं किया जाएगा अगर मेरिट पे काम हुआ है तो। समझ गया? तो थोड़ी सी ट्रिकी बात है, अगर नहीं समझ में आई हो तो फिर से सुनिए, रिवाइंड करके आपको समझ में आ जाएगा। फिर मेन चीज आती है कि भाई फंक्शन क्या है काउंसिल के। तो जीएसटी काउंसिल के फंक्शन है to make recommendations to the union and states regarding the following. तो किस किस बेसिस पे जीएसटी काउंसिल रिकमेंडेशन देगा कि भैया कौन से टैक्सेस, सेसेस और सरचार्जेस को जीएसटी में इंक्लूड किया जाएगा, कौन से गुड्स और सर्विसेज को जीएसटी से एग्जेम्प्ट कर दिया जाएगा, जीएसटी में इंक्लूड नहीं किया जाएगा, इंटीग्रेटेड गुड्स एंड सर्विसेज को किस हिसाब से लगाया जाएगा, मॉडल जीएसटी लॉज बनाना, लेवी मतलब जीएसटी को कहां पे कैसे लगाया जाना, कैसे जीएसटी को अप्रोप्रिएट करना, एक गुड इस पर्टिकुलर प्लेस ऑफ सप्लाई से आ रहा है तो प्लेस ऑफ सप्लाई के नियमों को तय करना, इंटरस्टेट इंटरस्टेट ट्रेड के ऊपर नियम कानून बनाना, ये सब चीजें करी जाती हैं इस जीएसटी काउंसिल के द्वारा। ठीक है भाई। फिर वो एंटरप्राइज, अब देखिए हर एंटरप्राइज का एक फ्लोर रेट रखा गया, मतलब कि एक एंटरप्राइज का अगर इतना मिनिमम टर्नओवर है तो ही वो जीएसटी के ब्रैकेट में आएगा, तो नहीं तो वो जीएसटी ब्रैकेट में नहीं आएगा। तो वो टर्नओवर क्या है, इसको समय समय पे डिसाइड करना, जगह के हिसाब से डिसाइड करना। तो ऑब्वियस सी बात है ये टर्नओवर नॉर्थ ईस्ट के इलाके के लिए कम होगा और तमिलनाडु जैसे इंडस्ट्रियल स्टेट के लिए ज्यादा होगा, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है तमिलनाडु जैसे इंडस्ट्रियल स्टेट को नॉर्थ ईस्ट के किसी स्टेट अरुणाचल प्रदेश से आप कंपेयर कर नहीं सकते, दोनों की जियोलॉजिकल कंडीशन अलग है। तो इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए जीएसटी काउंसिल काम करता है। उसके बाद किसी नेचुरल कैलेमिटी के दौरान कुछ एडिशनल और एक्सेस रिसोर्सेज की जरूरत है, तो एक्सेस रिसोर्सेज को पैदा करने के लिए किसी एक पर्टिकुलर चीज के ऊपर एक स्पेशल रेट पे थोड़ा ज्यादा जीएसटी लगा के टेम्परेरी पैसा इकट्ठा करना, तो इसके ऊपर भी डिसीजन कौन लेगा, जीएसटी काउंसिल लेगा। कुछ स्टेट्स जो कि जियोलॉजिकली डिसएडवांटेज में, जैसे अरुणाचल प्रदेश, जैसे आसाम, जम्मू एंड कश्मीर, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम, त्रिपुरा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सारे हिली स्टेट्स हैं, तो यहाँ पे जीएसटी का एप्लीकेशन प्रॉपर तरीके से नहीं हो सकता या बाकी प्लेन स्टेट्स के हिसाब से नहीं हो सकता, तो इन स्टेट्स को क्या अलग कंसीडरेशन देना है ये भी जीएसटी काउंसिल डिसाइड करेगा। तो जीएसटी से रिलेटेड लिटरली सारे मैटर्स को जीएसटी काउंसिल ही डिसाइड करता है। कुछ और Functions भी आते हैं जीएसटी काउंसिल के अंदर, जैसे कि कौन सी डेट से petroleum crude, high speed diesel, motor spirit, natural gas, aviation turbine fuel पे जीएसटी लगाया जाएगा, ये जीएसटी काउंसिल डिसाइड करेगी। अगर डिस्प्यूट हो जाता है, अभी डिस्प्यूट का एडजुडिकेशन, डिस्प्यूट्स तो किसी के बीच में भी हो सकता है, तो एक तरफ सेंटर है, दूसरी तरफ कुछ और स्टेट्स हैं, इनके बीच में डिस्प्यूट हो सकता है। डिस्प्यूट एक तरफ सेंटर है और एक स्टेट है, दूसरी तरफ कुछ और स्टेट्स है, इनके बीच में डिस्प्यूट हो सकता है। किन्हीं दो स्टेट्स के बीच में डिस्प्यूट हो सकता है जहां पे सेंटर इन्वॉल्व भी नहीं है। तो अगर इस प्रकार का कोई डिस्प्यूट होता है तो डिस्प्यूट रेजोल्यूशन के मैकेनिज्म को कौन डिसाइड करेगा? तो जीएसटी काउंसिल डिसाइड करेगा। और the council has to recommend the compensation to the states for loss of revenue arising on account of introduction of GST for a period of 5 years. भैया ये चीज बहुत न्यूज में रही है। तो मतलब कि अगर स्टेट के टैक्सेशन पावर्स आपने रह ली तो स्टेट को कंपनसेशन देना पड़ेगा। तो 5 साल के लिए बोला गया कि भाई स्टेट को कंपनसेशन दिया जाएगा। हालांकि स्टेट गवर्नमेंट को काफी उल्लू बनाया जा रहा है ऐसा बोला जाता है। हालांकि सेंट्रल गवर्नमेंट भी क्या करे, सेंट्रल गवर्नमेंट भी कुछ हद तक सही बोल रही है कि भाई देखिए एक्ट ऑफ गॉड है कोविड नाइनटीन, हमारे पास पैसा आ नहीं रहा तो हम आपको दें कहां से। स्टेट बोल रहे हैं कि नहीं हमको पैसा दो। इसको मैंने एडिटोरियल में काफी डिस्कस किया है। तो जब जीएसटी लागू किया जा रहा था तो एक लॉ लागू किया गया 2017 में, जिस लॉ के तहत यूनियन गवर्नमेंट ने बोला कि ठीक है भाई हम 5 साल तक स्टेट गवर्नमेंट्स को जीएसटी कंपनसेट करेंगे, यानी जो टैक्स उनका हम ले रहे हैं उस टैक्स से उन स्टेट्स को जितना पैसा आने वाला था उसको 15% पर ईयर के इंक्रीमेंट के हिसाब से कैलकुलेट करके हम स्टेट्स को पैसा देंगे। ये जो लॉ लेके आई थी ना सरकार, इसका नाम था goods and services tax compensation to states act of 2017। ठीक है भाई, तो इस लॉ के तहत ये बोला गया कि 2017 से लेकर 2022 5 साल तक एक जीएसटी कंपनसेशन सेस लगाया जाएगा, उसके अंदर जो भी पैसा आएगा उस पैसे से स्टेट गवर्नमेंट को पैसा दिया जाएगा। बट पैसा अभी के लिए आ नहीं रहा है, तो मोस्ट प्रॉब्ली 2022 के बाद भी इस कंपनसेशन सेस को लगाए रखा जाएगा। लग्जरी गुड्स पे लगता है कंपनसेशन सेस, और उसके थ्रू जो भी पैसा आएगा वो स्टेट गवर्नमेंट्स को कंपनसेट करने में इस्तेमाल किया जाएगा। तो ये था पूरा एनालिसिस दोस्तों जीएसटी काउंसिल से रिलेटेड, जितनी आसान तरीके से मैं समझा सकता हूं और जितनी जल्दी और ब्रीफ तरीके से आप समझा सकता हूं वो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं। Thank you for watching this video friends, thank you for your time, have a great day.